नमस्कार। अगर आपको अटैकिंग चेस, अगर आपको इंटरेस्टिंग चेस, अगर आपको कॉम्बिनेशन वाला चेस या फिर जहाँ पे बहुत ही कुछ एक्साइटिंग हो रहा है वो चेस पसंद है तो डेफिनेटली ये ये वीडियो आपके लिए है। आपको ज़रूर इससे कुछ ना कुछ सीखने भी मिलेगा और मज़ा तो बहुत आने वाला है यार आज। तो हम डायरेक्टली गेम की तरफ जाते हैं। उसके पहले जस्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि आ, इसमें आप अगर देखिए तो एक मैंने वीडियो बनाया था Mikhail Tal top five chess positions का, जो कि पार्ट टू था। पार्ट वन भी मैंने अपलोड किया था, वो आप ज़रूर देखिए, उसमें बहुत अच्छे गेम्स सेलेक्ट किए हमने। अब डायरेक्टली गेम की तरफ जाते हैं और कोशिश करेंगे कि उसको मज़ेदार तरीके से हम एनालाइज करें, right. D four, C five, E three, E six, knight to F three, D five and then B three. Colle Zukertort ये जो सेटअप है जनरली उसमें बिशप यहीं से निकालते हैं, राइट। बहुत सारे वेरिएशंस पे आपने देखा होगा, वाइट सी थ्री खेलता है जो कि कोले सिस्टम है, उसमें पॉन बी टू पे ही रहता है, और लंदन सिस्टम में बिशप जो है वो बाहर रहता है, जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है मुझे लगता है, starting from normal level to higher level, right. लेकिन जुकरटॉट उतना ज़्यादा नहीं खेलते हैं लोग, बहुत कम लोग हैं जो जुकरटॉट यूज़ करते हैं। Knight F six, bishop to B two, knight C six, bishop D three. अब बहुत बार ये होता है कि अगर आप देखोगे तो नाइट बी फोर आके इस बिशप को अटैक कर सकते हैं, इसीलिए बहुत लोग ए थ्री खेलते हैं, जो मैंने बाद में खेला भी था। ये एक्चुअली मेरा ही गेम हुआ था, जो इसी वीक मैंने एक शॉर्टर टाइम गेम में खेला था। Bishop E seven, A three, obviously knight B four को आप रोक रहे हो, एंड then कभी कभी ऐसा भी होता है कि C into D, E into D के बाद बिशप बी फोर चेक आ रहा है, तो वो भी बंद हो गया फिलहाल। कैंसिल किया, और यहाँ तक आते आते आप अगर चेक करोगे तो बहुत सारे गेम्स आपको मिल जाएंगे इस पोजीशन में, राइट। लेकिन बहुत ही शॉर्ट टाइम था और ब्लिट्स और रैपिड में अगर आप सोचो तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं होता है। तो मैंने यहाँ पे खेला जी फोर, राइट। एलेक्सी शिरो जिंदाबाद बोल के मैंने जी फोर खेल दिया, बिकॉज उनका एक पेट स्टाइल था, बहुत सारे ओपनिंग्स में उन्होंने जी फोर खेला था, राइट। सो जी फोर खेला मैंने। अब यहाँ पे एक्चुअली देखो आप तो नाइट इंटू जी फोर एक ऑप्शन है, हालांकि गेम में उन्होंने बी सिक्स खेला था, लेकिन अगर वो नाइट इंटू जी फोर मारते तो मैं सोच रहा था रुक जी वन। अब दोनों बिशप लगे हुए हैं, मतलब ये जो दोनों रॉकेट हैं वो लगे हुए हैं इधर, और साथ ही साथ ये जो रुक है वो भी अटैक कर रहा है, मतलब जी सेवन मेरा मेन टारगेट है, राइट। और अगर आप नाइट एफ सिक्स वापस लेते हो तो नाइट जी फाइव आ रहा है, जिसमें मे बी अगर एच सिक्स खेला तो एच फोर आ रहा है। अब इसको मार तो डेफिनेटली नहीं सकते हो बिकॉज पॉन टेक्स आ रहा है, और अगर एच जी फाइव को नाइट एच सेवन आप खेलते हो तो क्वीन भी एंटर कर रहा है। अभी ये देखो आप कि सभी लोग अटैक कर रहे हैं, राइट, इंक्लूडिंग दिस पॉन। तो डेफिनेटली यहाँ पे बहुत ही कुछ खराब सा होने वाला है। सपोज अगर आप नाइट जी फाइव मारते हो तो rook into G five, rook into G five, queen H seven, सीधा मेट हो रही है। और क्वीन एच फाइव के बाद अगर आप जी सिक्स जाते हो तो यहाँ पे भी प्रॉब्लम है, because bishop into G six, pawn into G six, queen G six, king H eight, और फिर डी कट सी फाइव के बाद अब आपको दिखेगा ये जो जुकरटॉट का बिशप है वो क्यों इतना डेंजरस होता है, राइट। मे बी डी फोर अगर आप खेलोगे तो रुक एच वन आ रहा है और ये लॉस्ट है पोजीशन, इसको आप बचा नहीं सकते हो, राइट।
सो, इसीलिए मुझे लगा था कि ठीक है, मैंने बहुत कुछ कैलकुलेट नहीं किया था, बट हमको पता है कि यहाँ पे ऐसे प्रॉब्लम्स आ सकते हैं। तो बी सिक्स खेला, हालांकि ये मुझे इतना अच्छा नहीं लगा था बी सिक्स, तो मैंने सोचा क्यों जी फाइव खेलने के पहले क्यों ना मैं नाइट बी डी टू खेल दूं पहले, बिकॉज उससे होगा ये कि अगर आप नाइट ई फोर खेलते हो जी फाइव के बाद तो आपका पॉन मर रहा है उसमें, राइट। और अगर आप एच सिक्स खेलोगे तो ये और ज़्यादा खराब होगा, because rook G one H four और जी फाइव आ रहा है, तो ये बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा। तो बिशप बी सेवन खेल दिया ब्लैक ने, एंड देन uh, मैंने यहाँ पे खेला जी फाइव। हालांकि अभी भी नाइट जी फोर आ रहा था, बट सेम रुक जी वन आ ही रहा था, उसमें तो कोई प्रॉब्लम नहीं था। जी फाइव के बाद उन्होंने खेला नाइट ई फोर। अब बंदे ने क्या सोचा कि चलो यार पैसिव खेलने से अच्छा है कि एक पॉन देके थोड़ा सा एक्टिव रखो पोजीशन को, and then actually knight D seven जा सकते थे, जिसमें मे बी एच फोर आ रहा है, rook G one, knight E five, queen H five, even H five, G six भी आ रहा है। ये बहुत ही डेंजरस अटैक आ रहा है फिलहाल। भले ही व्हाइट का किंग देखो आप कि जी ई वन पे पड़ा हुआ है, लेकिन इसका कैसल भी किया हुआ है, लेकिन फिर भी अटैक किस पे आ रहा है, ब्लैक पे, राइट। सो उन्होंने खेला नाइट ई फोर, मैंने खुशी खुशी पॉन मार लिया, राइट, बिकॉज यहाँ पे बिशप इंटू ई फोर के बाद उनको लगा शायद थोड़ा सा ओपन अप होगा तो अच्छी बात है, क्योंकि किंग अभी भी सेंटर में पड़ा है। टेक्निकली कभी कभी आप बोल सकते हो कि ये सही डिसीजन था, लेकिन after C into D four अब आपके पास दो ऑप्शन है, पॉन इंटू या knight into, right. Knight into मारना मुझे बेहतर लगा बिकॉज उसमें आपके जो रॉकेट है वो अभी भी उनका मुंह खुला हुआ है, राइट, तो वो अटैक कर सकते हैं अभी भी। नाइट इंटू डी फोर को हालांकि मैं सोच रहा था कि नाइट इंटू डी फोर मार सकते हैं, जिसमें bishop into B seven, rook B eight में भी queen cut D four, queen cut D four, bishop into D four, rook B seven और एच फोर आ रहा है, जिसमें मुझे लगता है व्हाइट एक पॉन अप है और एंड गेम को वो आराम से कन्वर्ट कर सकता है, राइट। सो uh, उन्होंने ये अवॉइड किया, नाइट इंटू डी फोर को रुक सी एट खेल दिया, राइट। अब ये मोमेंट है हमारे पास, राइट, हमको सोचना चाहिए क्या हो रहा है, बिकॉज उस वक्त मुझे याद है कि टाइम इतना ठीक ठाक था, बट मुझे दो तीन ideas लगे कि ऐसा हो सकता है। हालांकि एक कंटिन्यूएशन जो मैंने नहीं खेली थी, थोड़ा सा आप चेक कर लीजिए आपको क्या क्या कैंडिडेट्स मूव कैंडिडेट मूव्स लग रहे हैं, क्या तीन ऑप्शन आपको बेस्ट लग रहे हैं। लेकिन जो मैंने नहीं खेली थी वो हम पहले देखते हैं। एक्चुअली क्वीन एच फाइव भी आ रहा था, जिसमें एक बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन मैंने बाद में देखा जब मैं गेम वापस से रिपीट देख रहा था कि G six queen to H six, और मुझे लगा शायद बिशप जी फाइव मर रहा है और मैंने वहां रिजेक्ट कर दिया। हालांकि बिशप जी फाइव को सिंपली एक बहुत ही अच्छा मूव आ रहा था, नाइट एफ फाइव। प्रॉब्लम ये है, आपने हमेशा देखा होगा ऐसे में ऐसे पोजीशंस हमेशा बुक्स में आते हैं, राइट, कि टैक्टिक्स के बुक में या अटैकिंग चेस के बुक में। अब नाइट एफ फाइव को आप इसको नहीं मार सकते हो बिकॉज यहाँ मात हो रही है एकदम सामने वाली, राइट। लेकिन आ, अगर आप उसको नहीं मारते हो और बिशप इंटू जी फाइव मारते हो, मतलब नाइट कुठे गेला, नाइट, हाँ, सो नाइट एफ फाइव के बाद अगर आप बिशप इंटू एच सिक्स मारते हो तो simply knight into H six आ रहा है, और यहाँ पे आप देखो मात हो रही है यार, ये बहुत ही जबरदस्त मेट होती, राइट। लेकिन यहाँ पे क्वीन एच फाइव के बाद अगर और कुछ खेला होता, जैसे कि जी सिक्स को may be queen H six के बाद नाइट इंटू डी फोर आप मारो तो बिशप इंटू डी फोर आ रहा है और अब ये पोजीशन बहुत ही ज़्यादा मुश्किल में है, क्योंकि ये बिशप और क्वीन मिला के यहाँ लगा रहे हैं मात, राइट, दोनों को जोड़ देंगे आप तो। तो एफ सिक्स आप खेल सकते हो, एफ फाइव नहीं खेल सकते हो उसमें because G queen G seven फिर मेट ही हो रही है। एफ सिक्स को यहाँ पे बिशप इंटू जी सिक्स आ रहा है, takes, queen cut, king H eight, queen check, king to G eight and then G six. अब ये मेट बचाना बहुत मुश्किल है, राइट। मे बी आप बिशप बी फोर एक चेक दे सकते हो, लेकिन आ, ये फिर भी लॉस्ट ही रहता because A cut B four maybe queen E seven यहाँ पे ये आ सकता है। लेकिन अब मेरे पास मटेरियल भी मैं डाउन नहीं हो तो आराम से मैं खेल सकता हूँ ये पोजीशन। मे बी रुक जी वन भी आ सकता है, बहुत कुछ हो रहा है उसमें, राइट। तो ये जीतना चाहिए मुझे लगता है। तो उन्होंने एक्चुअली क्वीन जी फाइव को ये सब हुआ नहीं गेम में, क्वीन एच फाइव को, और मुझे एक कंटिन्यूएशन दिखी थी जो मैंने कॉम्बिनेशन देखा था कि यहाँ से आप कुछ डायरेक्ट अटैक कर सकते हो, राइट, क्योंकि ये रुक सेट बहुत ही ज़्यादा लूज मूव लग रही है, राइट, इसका कुछ कनेक्शन नहीं लग रहा है फिलहाल, ठीक है। आप सी सिक्स को बचा रहे हो, लेकिन आपके ऊपर जब ऐसे ए, मतलब ऐसा हमला होने वाला है ना, तो आप थोड़ा सा एक पॉइंट डाउन खेलोगे तो भी चलेगा, बट वो फिनिश हो सकती है वहाँ पे। तो मैंने मारा bishop into H seven, right. अब बिशप इंटू एच सेवन को प्रॉब्लम ये है कि मारना ही पड़ेगा आपको, आप किंग एच एट तो जा नहीं सकते हो बिकॉज यहाँ पे सिंपली ये हमारे क्वीन को हम खेल देंगे एच फाइव पे और फिर मेट हो रही है, राइट। तो ये बहुत मुश्किल है, इसीलिए उनको मारना पड़ा किंग इंटू एच सेवन। अब एक सिंपल कंटिन्यूशन है, queen H five check, king to G eight, और फिलहाल आप जी सिक्स जैसे मूव्स खेलोगे तो कुछ मतलब नहीं रहेगा इसको, इसलिए पहले मैंने मारा नाइट इंटू सी सिक्स, और जैसे ही नाइट इंटू सी सिक्स मारा यहाँ पे फोर्स्ड है उसको मारना, बिकॉज आप ऐसा नहीं कर सकते हो कि क्वीन डी फाइव खेल के इसको अटैक करो, बिकॉज यहाँ पे वन मूव मेट हो रहा है, राइट। तो ऑब्वियसली ऐसा कोई आप थ्रेट नहीं क्रिएट कर सकते हो। रुक से मारो या बिशप से मारो, हमको को उसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होने वाला है, बिकॉज हमारा जो कॉम्बिनेशन है वो आ, मतलब इससे उनका कुछ कनेक्शन नहीं है, राइट। सो उन्होंने मारा यहाँ पे bishop into C six and then ये दूसरा पीस सैक्रिफाइस था, बिशप सैक्रिफाइस। एक हमने एच सेवन पे दिया, दूसरा हमने जी सेवन पे दिया, और दो बिशप सैक्रिफाइस के बाद भी ये जो पोजीशन है इसमें ब्लैक किंग की बड़ी प्रॉब्लम हो गई है, because king into G seven के बाद, हालांकि मैं सोच रहा था यहाँ पे कि शायद एफ फाइव एक मूव आ सकती है, बिकॉज इसमें अगर आप देखो तो इमीडिएटली कुछ दिख नहीं रहा है, मतलब यहाँ पे आप क्वीन जी सिक्स नहीं खेल सकते हो बिकॉज बिशप ई एट या क्वीन ई एट जैसे मूव आ रहे हैं, और अगर आप जी सिक्स खेलोगे तो किंग जी सेवन मर रहा है। तो यहाँ पे एक बहुत अच्छा मूव आ रहा था बिशप टू ई फाइव। अब प्रॉब्लम ये है कि क्वीन सीधा मेट हो रही है जी सिक्स पे, आप ये भी नहीं खेल सकते हो बिकॉज उसमें queen H eight, king to F eight और एफ सेवन और क्वीन जी सेवन मेट हो रही है, तो वो भी नहीं आ रहा था। मे बी रुक एफ सिक्स आप खेल सकते हो, लेकिन इसमें और एक जबरदस्त मूव आ रही थी रुक जी वन, क्योंकि अभी भी आप इस रुक को हटा नहीं सकते हो कहीं पे भी। जी सिक्स नहीं आ रहा है, एफ सिक्स नहीं आ रहा है, एच सिक्स नहीं आ रहा है, और नेक्स्ट मूव में इसको मार के लाइक किंग एफ एट खेला तो G takes F six, bishop F six, queen H six और फिर ये मर जाएगा जहां तक मुझे लग रहा है। King E eight, bishop into F six और सोहा हो जाएगा काम, राइट।
So bishop into G seven के बाद हुआ ये कि किंग इंटू जी सेवन मारा, जो कि फोर्स था। अब मेरे कॉम्बिनेशन का जो मैंने सोचा था राइट कि ऐसा कुछ हो सकता है, वो फाइनल पोजीशन आ रही है queen H six king to G eight G six और इस पोजीशन को मैंने बहुत ही क्लियर कट देखा था जब मैंने वो उन्होंने रुक सी एट खेला था उसके बाद कि ऐसा पोजीशन तो आ सकता है बिकॉज़ और इसमें मारना भी फोर्स्ड ही है मतलब आप मार मार के किंग एच एट चेक ये मैंने सोचा था कि चलो मेरे पास परपेचुअल हाथ में बिकॉज़ कम टाइम में क्या होता है, आपको एक क्लियर गोल लेके चलना पड़ता है कि चलो कुछ गड़बड़ी तो आपके पास एक तो परपेचुअल आपके हाथ में है राइट लेकिन डेफिनेटली इस दो दो पीस सैक्रिफाइस हमने ड्रॉ करने के लिए तो दिए नहीं होंगे राइट तो उन्होंने खेला यहाँ पे किंग एच एट मैंने खेला queen to H six में भी यहाँ पे रुक जीवन भी शायद जीत सकते थे बिकॉज़ इसमें शायद बिशप चेक आ रहा है आ, मारा मे बी क्वीन ई सेवन अभी लेकिन इसमें एक बहुत ही क्लियर कट विन आ रही थी दैट क्वीन एच फाइव खेल सकते हो आप क्वीन एच सेवन और फिर क्वीन ई फाइव ये एक बहुत ही अच्छा ट्रांसफ़र था क्योंकि क्वीन एच सिक्स से क्वीन एफ़ सिक्स नहीं आ सकता था बट क्वीन एच फाइव से क्वीन ई फाइव आ सकता था। अभी आप जो भी खेलो आप रुक एफ़ सिक्स और सब मेट हो रही है राइट तो इधर तो आप जा नहीं सकते हो। तो क्वीन जी सिक्स को किंग एच एट खेला, मैंने दिया चेक वो इधर आए। अब मैंने देखा था कि रुक जी वन एक्चुअली उस वक्त मैंने इतना नहीं सोचा था कि बी जी फाइव वगैरह आके ऐसा कुछ कंटिन्यू हो सकता था, लेकिन यहाँ तक आते आते वो भी बहुत देर सोचने लगे और मुझे भी टाइम मिल गया था तो मैंने थोड़ा सा रीचेक कर लिया। भले ही वाइट दो पीस डाउन है, लेकिन बी जी फाइव के बाद इसको मारोगे अगर आप तो वो क्वीन टेक्स मार देंगे king queen takes and king F seven में भी। और अब जो है उनके पास बिशप और रुक है, ये पोजीशन अभी भी लॉस्ट ही है, लेकिन एटलीस्ट उनको खेलने को कुछ मिल जाएगा। तो मैंने क्या किया, मैंने खेला एच फोर। अब ये तो वही वाली चॉकलेट है जो हमारी जेब में है, राइट? मैं हमेशा बोलता हूँ ये, तो इसको तो मारने की जरूरत नहीं है, मिल ही जाएंगे हमको, राइट? तो उन्होंने खेला किंग एफ सेवन, राइट? मैंने खेला रुक इंटू जी फाइव। अब प्रॉब्लम ये है कि टाइम भी कम होता जा रहा था उसका, और साथ ही साथ किंग जब एक्सपोज होता है ना तो किसी भी अच्छे से अच्छे प्लेयर की आप देखो बहुत ही विकट परिस्थिति हो जाती है, राइट? सो और ये रुक जी फाइव के बाद रुक जी एट खेला उन्होंने, मैंने क्वीन एच सेवन चेक दिया, king to F six, queen check, king E seven check, king to F six. अब ऑब्वियसली ऐसे पोजीशन में आपको ना ज्यादातर कोशिश करनी चाहिए, आपको खुद से थोड़ा कॉन्फिडेंस रखना चाहिए, यार ड्रॉ नहीं लूंगा मैं ये पोजीशन, क्योंकि आपको जीतने के लिए खेलना ही पड़ेगा यहाँ से, राइट? सो मैंने खेला यहाँ पे रुक टू डी वन, और ऑब्वियसली अभी तो मेरे पास मटेरियल भी अच्छा खासा है, मतलब तीन पॉन है मेरे पास पीस के बदले और एक्सपोज्ड किंग, राइट? मतलब ताल जैसे अटैक करता है ना, एकदम छाती को माती लगा के कि भाई चलो अब कुछ भी हो जाए अटैक ही करना है, ऑल आउट अटैक, राइट? लेकिन यहाँ पे तो किंग बहुत ज्यादा एक्सपोज हो चुका है, तो सवाल ही नहीं उठता ड्रॉ का, राइट? सो उन्होंने खेला बी डी फाइव। हालांकि यहाँ पे रुक डी वन के बाद आई वाज थिंकिंग कि क्वीन ऐसे मूव आ सकते थे, लेकिन अगर मैं नॉर्मल पॉन लेना भी चालू कर दूंगा ना तो भी मैं मुझे लगता है पोजीशन अच्छी रहेंगी, राइट? हालांकि बी डी फाइव के बाद बहुत क्लियर हो गया कि मुझे दूसरा पीस भी वापस मिल रहा है सी फोर के बाद।
रुक इंटू जी फाइव अब ये चेक देने का पॉइंट ये था कि किंग को यहाँ फोर्स कराओ बिकॉज़ जब भी रुक इंटू जी फाइव होगा और एच इंटू जी फाइव होगा तो there is a check तो मुझे और एक मूव मिलेंगी right so king into G five मारा C into D five E into D five और अब देखो ये किंग जो है मतलब यहाँ वहाँ जहाँ जहाँ तहाँ मत पूछो कहाँ कहाँ भागते भागते वो जी फाइव पहुँच गया। और उसके बाद क्या हुआ कि इसको अभी वापस नहीं जाने देने का राइट किंग जितना ऊपर आएगा ना, उतना हमारे लिए ज़्यादा अच्छा है, खासकर मिडल गेम के या बोर्ड पे अगर आपके पास मेजर पीसेस हैं तो। तो मैंने खेला क्वीन एफ़ सेवन क्योंकि अब डी फाइव मर रहा है रुक सी फाइव से बचाया। मैं सोचा चलो यार क्वीन अकेला कहाँ मेट करने वाला है, कोई ना कोई तो उसको हम साथ ही चाहिए राइट मतलब रुक डी फोर खेलते हैं मतलब बी फोर भी आ रहा था बट मैंने देखा रुक सी वन चेक को किंग डी टू आ रहा है और कुछ हो नहीं रहा है उसमें राइट रुक डी फोर खेला टाइम बहुत कम था बंदे के पास, उसने खेला rook C seven right queen पे अटैक कर रहा है, मैंने दिया check queen into D five queen into D five और यहाँ पे जो है कुछ मूव्स हुए हम क्विकली देख लेते हैं। किंग एफ़ सिक्स चेक ये भी मार दिया मैंने डी एट अब जितना मिल रहा है मटेरियल जितना सामान मिल रहा है सब समेट लो right king D six check और किंग डी फाइव को मैंने क्वीन ए सिक्स खेला, मुझे लगा था शायद वो बी फाइव खेलने वाला है, लेकिन after I think queen A six उसने रिजाइन कर दिया था और एक ये शानदार गेम हुआ मुझे लगता है। और खासकर मैंने एक्चुअली मतलब ब्लिट्स के गेम्स जनरली मैं बहुत ज़्यादा बाद में नहीं देखता हूँ बट मुझे क्वालिटी ऑफ़ द गेम ठीक ठाक लगी। ऐसा नहीं कि मेरा ही गेम था इसीलिए, लेकिन कॉम्बिनेशन वाले सेक्शन में हम देखने वाले हैं और भी गेम्स कुछ कुछ तो इतने बेहतरीन कॉम्बिनेशन है जो मतलब दिमाग घूम जाता है यार कि कैसे सोच सकता है बंदा कोई राइट तो उनको भी हम देखेंगे और कोशिश करेंगे कि बीच में अगर कुछ इंटरेस्टिंग गेम्स होते हैं तो उनको मैं एनालाइज करके बताऊँ। एक मेरा खास एक गेम एक दो गेम हुए हैं जिस, जो एक पैटर्न पे मैं हमेशा अटैक करने के लिए खेलता हूँ, वो गेम्स आपको मैं ज़रूर दिखाऊँगा, वो बेहतरीन गेम्स हुए थे राइट मुझे उम्मीद है आपको पसंद आए होंगे आ, और जो मिखाइल ताल टॉप फाइव था वो ज़रूर आप देखना और हम कोशिश करेंगे कि इंटरेस्टिंग चेस अच्छा कंटेंट और कुछ ना कुछ सीखने मिले ऐसा चेस हम ज़रूर देखते रहेंगे बगैर किसी दिक्कत के राइट तो मिल, मिलते रहेंगे बाय थैंक यू खुश रहो मस्त रहो बाय।